Hello everyone, welcome back to my channel. आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी कैंची में हम क्लोथ क्लिप का यूज़ क्यों करेंगे, टूथब्रश में हम टूथपेस्ट ना लगा करके हम नेल पेंट क्यों लगाएंगे, साथ ही में है कुछ useful kitchen tips and hacks जो आपका बहुत ही काम आएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, इन सभी इन्फॉर्मेशन को जानने के लिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। सो फ्रेंड्स, आज का पहला टिप बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है। इसके लिए हमें चाहिए आधा कप पानी और इस पानी के साथ हमें मिक्स करना है विनेगर। यहाँ पर हमें सिरका यानी कि वाइट विनेगर लेना है। आधा कप पानी में एक चम्मच विनेगर हमें ऐड कर देना है। अब हमें चाहिए ऑलिव ऑयल। अगर आपके पास ऑलिव ऑयल नहीं है तो आप नारियल का तेल या सरसों का तेल भी ले सकते हैं, और अगर ऑलिव ऑयल है तो आप ऑलिव ऑयल लीजिएगा। एक चम्मच ऑलिव ऑयल डालने के बाद अच्छी तरीके से तीनों चीज़ों को मिक्स कर लेंगे और अच्छे से मिक्स कीजिएगा। उसके बाद आप देखिएगा बहुत ही बढ़िया सा यूज़फुल सॉल्यूशन बनके तैयार हो जाएगा। अब हमें चाहिए इस तरह का कपड़ा, तो ये एक पतला सा कॉटन का कपड़ा लीजिएगा, सॉफ्ट सा, और इसे इसमें डिप कर लीजिए और उसके बाद निचोड़ लीजिए। तो जैसे कि अभी दिवाली आ रहा है, दिवाली के टाइम हम घर के कोने-कोने का सफाई करते हैं, साथ ही में खिड़की दरवाजे सभी चीज़ों को हम घर में जो फर्नीचर होती है उसे भी हम साफ़ करते हैं, लेकिन उसका जो शाइन है, जो नया जैसा शाइन, उसको हम वापस बिल्कुल भी नहीं ला पाते। तो इसके लिए हमें कारपेंटर बुलाना पड़ता है और काफ़ी सारे पैसे भी खर्च हो जाते हैं। तो इसलिए आप इस सॉल्यूशन को बना के इसका ही इस्तेमाल लीजिए जो फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो इसे अप्लाई कैसे करना है, जैसे कि कपड़े को सॉल्यूशन में अच्छे से डिप करके निचोड़ लीजिए और उसके बाद इस तरह से फर्नीचर में अच्छे से लगाते हुए रब करना है, ठीक है। सिर्फ पोंछना नहीं है, अच्छे से घिसिएगा, अच्छे से रब कीजिएगा तो ही बढ़िया सा रिजल्ट मिलेगा। और इसका इस्तेमाल हम सिर्फ वुडन वाली फर्नीचर में ही कर सकते हैं, जैसे कि खिड़की, दरवाज़ा या आपके घर में जो भी वुडन का फर्नीचर है उसमें आप अप्लाई कर दीजिएगा। बहुत ही बढ़िया तरीके से चमक उठेगा, बहुत बढ़िया सा इसका शाइन आ जाएगा। इसे चमकाने के लिए, इसका शाइन वापस लाने के लिए हमें इस तरह का सैंड पेपर की ज़रूरत होती है, नहीं तो फिर हमें कारपेंटर बुलानी पड़ती है। तो अब से आपको मेहनत करने की भी ज़रूरत नहीं होगी और कारपेंटर बुलाने की भी ज़रूरत नहीं होगी। उम्मीद करती हूँ कि इस दिवाली के टाइम ये ट्रिक आपका बहुत ही काम आएगा। अगर काम आए तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, अब देख लेते हैं अगला यूज़फुल टिप। तो जब हम इस तरह का पाउच शैम्पू इस्तेमाल करते हैं और जब हम इस्तेमाल कर लेते हैं तो इसकी जो खाली पाउच है इसे हम बेकार समझ के फेंक दिया करते हैं। तो अब से आप बिल्कुल भी ना फेंकें, क्योंकि इसके अंदर काफ़ी सारा शैम्पू रहता है जिसका इस्तेमाल हम ले सकते हैं। तो इसके लिए हम एक टब में या तो फिर एक बर्तन में थोड़ा सा पानी ले लेंगे। अब खाली पाउच को कुछ इस तरह से छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लेंगे, ठीक है। तो इस तरह से छोटे-छोटे टुकड़ों में कट करने से क्या होगा, इसके अंदर जो शैम्पू है ना वो पानी में अच्छी तरीके से मिक्स हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख ही सकते हैं दो पाउच का इस्तेमाल की हूँ और दो पाउच में कितना सारा शैम्पू था। जैसे कि यहाँ पर आप देख ही सकते हैं कि इसका कितना सारा झाग बन चुका है। अब इसका जो रैपर है इसमें से शैम्पू तो निकल चुका है, पानी में मिक्स हो चुका है। इस रैपर को उठा के हम फेंक देंगे और इस पानी का इस्तेमाल आप काफ़ी सारी कामों में ले सकते हैं, जैसे सिंक साफ़ करना या गैस स्टोव को साफ़ करना तो यहाँ पर मैं फ़िलहाल लूँगी इसका इस्तेमाल कपड़े को साफ़ करने में। जैसे कि हमारे पास कुछ ऐसे कपड़े होते हैं जो पार्टी वेयर होते हैं, कभी कभार ही पहना जाता है। तो एक दो घंटे के लिए ऐसे हम पहनते हैं, ज़्यादा गंदे भी नहीं होते हैं। और साथ ही में इन कपड़ों को जैसे कि हम डिटर्जेंट पाउडर या तो फिर साबुन से साफ़ करते हैं ना, तो साबुन या डिटर्जेंट पाउडर में होता है बहुत ही ज़्यादा खार। तो साबुन या डिटर्जेंट पाउडर की मदद से इन कपड़ों को हमें कभी भी नहीं धुलना चाहिए। शैम्पू का यूज़ कीजिए या तो फिर आप इजी वगैरह का यूज़ कीजिए। तो यहाँ पर देखिए शैम्पू का यूज़ भी हो गया और हमारा कपड़ा भी धुल गया। तो अब से आप इन खाली शैम्पू पाउच को फेंकने के जगह अब संभाल के रखें और इन्हीं सब कामों में यूज़ में लिया कीजिए, है ना यूज़फुल ट्रिक। तो चलिए अब देख लेते हैं अगला टिप। मैंने यहाँ पे लिया है एक पुराना कुशन कवर। अक्सर क्या होता है हमारे पास कुछ इस तरह का पुराना पिलो कवर या कुशन कवर तो होता ही है, कहीं से ये फट चुका है या तो फिर इसका कलर फेड हो चुका है, फिर इसका इस्तेमाल हम नहीं लेते हैं। तो चलिए आज इसका एक बहुत ही बढ़िया सा यूज़ देख लेते हैं। तो पहले तो आप इसे अच्छे से धो लीजिएगा और उसके बाद ही यूज़ कीजिए। तो जैसे कि हमारे घर में काफ़ी सारी सब्जियाँ आते हैं और उन सब्जियों को जिपलॉक बैग या तो फिर पॉलीथीन में डाल देते हैं, उसके बाद ही हम फ्रिज में स्टोर करते हैं। लेकिन अगर हम पॉलीथीन के जगह सब्जियों को रखने में इस पिलो कवर का इस्तेमाल लेंगे तो ये सब्जियाँ काफ़ी लंबे टाइम तक फ्रेश बने रहेंगे और एक पिलो कवर में काफ़ी सारी सब्जियाँ आ जाएंगे और हमें जिपलॉक बैग खरीदने की ज़रूरत नहीं होगी और हम इस तरह से पुराना पिलो कवर का इस्तेमाल भी बढ़िया तरीके से कर पाएंगे, है ना यूज़फुल ट्रिक। तो चलिए अब देख लेते हैं अगला टिप। हमारे साथ अक्सर कई बार ऐसा होता है कि दूध चढ़ा के हम दूसरे कामों में बिज़ी हो चुके हैं और पूरी तरीके से भूल चुके हैं कि दूध को हमने बॉयल करने के लिए रखे हुए हैं, जिस कारण दूध उबर के बाहर आता है और गैस स्टोव समेत पूरा ही kitchen में दूध ही दूध फैल जाता है। इससे दूध का वेस्टेज तो होता ही होता है, अलग सा हमारा मेहनत भी बहुत ज़्यादा हो जाती है। तो इसलिए जब भी आप दूध को बॉयल होने के लिए रखें, दूध वाले बर्तन में एक चिमटा साथ में ज़रूर इस तरह से रखा करें। इससे ये होगा बॉयल होते टाइम दूध जैसे ही ऊपर आएगा ना तो वो सीधा चिमटा में टकराएगा और टकराते रहेगा, जिस कारण दूध बाहर बिल्कुल भी नहीं निकल के आएगा, बर्तनों के अंदर ही रहेगा। और जितना टाइम मर्जी आप इस तरह से दूध को खूब अच्छे से बॉयल कर लीजिए, साथ ही में आप दूसरे कामों को भी समेट लीजिए, बेफिक्र होकर के आप इस तरह से दूध बॉयल कर सकते हैं। उम्मीद है ये ट्रिक आपका डेली लाइफ में बहुत ही काम आएगा। तो चलिए अब देख लेते हैं अगला टिप। तो मैंने यहाँ पे लिया है एक ज्वेलरी बैग जो हम सभी के पास होते हैं और इस तरह का बेकार पड़ी हुई ज्वेलरी बैग को हम ऐसे ही अलमीरा में रखे रहते हैं या तो फिर बच्चों को दे देते हैं खेलने के लिए। चलिए इससे एक बहुत ही बढ़िया सा ऑर्गेनाइज़र बना लेते हैं, जिससे इसे ना आपको काटने पीटने की या फिर सिलने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं होगी। सिर्फ इसके बैक साइड में एक डबल टेप गम लगा दीजिए ताकि इसे हम कहीं पर भी चिपका पाएँ। तो क्या होता है, हम छोटी मोटी सामानों को ना फ्रिज के टॉप में रखा करते हैं, जिस वजह से वो जगह बहुत ज़्यादा मैसी, बहुत ज़्यादा क्लटर लगती है।
तो इसलिए आप क्या कीजिए, दो तीन बैग को इस तरह से फ्रिज में चिपका के रख लीजिए और जो छोटी मोटी सामान जो इधर उधर रखा करते थे या फिर फ्रिज की टॉप में रखा करते थे तो उसे आप वहाँ पर ना रख करके इसके अंदर डाल के रखें, जिस वजह से देखिएगा सब चीज़ अच्छे से ऑर्गेनाइज भी रहेगा, साथ ही में आपका घर भी बहुत ही अच्छी तरीके से साफ़ रहेगा। तो चलिए अब देख लेते हैं अगला यूज़फुल टिप। डेली सुबह होते साथ ही हम सबसे पहले दांत मांजते हैं और दांत मांजने के लिए हम ब्रश का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि हमारे पास ना एक ही कलर का ब्रश हो जाता है। अब देखिए, एक ही कलर का ब्रश होने से ना पहचानना बड़ा ही मुश्किल हो जाता है, ख़ास तौर में टंग क्लीनर होता है ना तो वो एक ही जैसा होता है। तब फिर क्या होता है, खुद का ब्रश या तो फिर खुद का टंग क्लीनर कौन सा है पहचानना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। वैसे तो मोस्टली टूथब्रश का कलर अलग-अलग ही होता है, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि एक ही जैसा कलर का ब्रश आ चुका है घर में और हम यूज़ भी कर रहे हैं। तो इसके लिए आप ले लीजिए नेल पेंट और जिनका ब्रश है उनका नाम का पहला अल्फ़ाबेट इस तरह से ब्रश में आप लिख दीजिए। तो इससे क्या होगा, नाम का अक्सर देख करके खुद का टूथब्रश पहचानना बहुत ही आसान हो जाएगा। ख़ास तौर में अगर आपके पास टंग क्लीनर है तब तो ये ट्रिक बहुत ही ज़्यादा काम आएगा, क्योंकि टंग क्लीनर सभी का एक ही जैसा होता है। तो चलिए अब देख लेते हैं अगला यूज़फुल टिप। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने लिया है सैंड पेपर और इस सैंड पेपर की मदद से एक बहुत ही बढ़िया सा छोटा सा टूल बना करके तैयार करूँगी जो डेली लाइफ में आपका बहुत ही काम आएगा। तो सबसे पहले हमें इसका पतली सी स्ट्रिप काट के निकाल लेना है। ये देखिए फ्रेंड्स, कुछ इस तरह से। और अब हमें लेना है एक क्लोथ क्लिप। जी हाँ फ्रेंड्स, अब हमें लेना है कपड़े सुखाने वाला एक क्लिप, चाहे स्टील का हो या तो फिर प्लास्टिक का, जो भी आपके पास है आप ले सकते हैं। उसके बाद हमें क्या करना है, ये जो सैंड पेपर हमने कट करके रखे हैं उसे अंदर डाल देंगे और उसका नापी से कुछ इस तरह से हम कट कर लेंगे। और इसी नापी से हमें और एक स्ट्रिप काट लेना है। उसके बाद हमें लेना है ग्लू और ग्लू की मदद से देखिए क्लिप के अंदर साइड में दोनों जो स्ट्रिप हमने कट करके रखे हैं ना उसे हमें चिपका देना है। तो आप चाहें तो फेविक्विक भी ले सकते हैं ताकि बढ़िया तरीके से अच्छे से ये चिपक जाए और इसे परमानेंट तरीके से हमें यूज़ करना है, ठीक है। तो जिस वजह से अच्छे से चिपका लीजिएगा, बहुत ही बढ़िया तरीके से ये चिपक चुका है। अब सूखने के लिए हम छोड़ देंगे ताकि अच्छे से सेट हो जाए। अब देखिए फ्रेंड्स, हमारे घर में चाकू छुरी ये तो हम डेली ही यूज़ करते हैं, लेकिन जब इसका धार कम हो जाता है तो इसे हम यूज़ नहीं कर पाते हैं। इसे तेज़ कराने के लिए हमें मार्केट जाने की ज़रूरत होती है। अब से आपको मार्केट जाने की ज़रूरत नहीं है, घर बैठे ही इस तरह से इस छोटी सी टूल की मदद से बहुत ही बढ़िया तरीके से चाकू कैंची को तेज़ कर पाएंगे। तो क्या होता है, देखिए इसके अंदर सैंड पेपर है और सैंड पेपर बहुत ही हार्ड होता है, जिस वजह से एकदम मिनटों में काफ़ी चाकू कैंची को बहुत ही बढ़िया तरीके से ईजिली धार दिला पाएंगे। इसे अप्लाई कैसे करना है, जैसे कि आप वीडियो में देख ही सकते हैं, चाकू या कैंची के अंदर क्लिप को डाल दीजिए और खूब अच्छे से रगड़ लीजिए। इससे आप देखिएगा बहुत ही इजी तरीके से और बहुत ही अच्छी तरीके से धार हो जाएगा। जैसे कि यहाँ पर आप देख ही सकते हैं चाकू में कितना बढ़िया तरीके से धार आ चुका है, कैंची में भी धार आ चुका है। और इस टूल को अब बना के रख लीजिए, जब भी आपको लगे कि चाकू कैंची का धार कम हो चुका है।
उस टाइम इस छोटा सा टूल की मदद से चाकू या कैंची को बहुत ही बढ़िया तरीके से आप धार दिला पाएंगे। तो एक बार बनाने से ना इसे आप परमानेंट तरीके से यूज़ भी कर सकेंगे, है ना यूज़फुल ट्रिक। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का वीडियो मैं यहीं पे एंड कर रही हूँ। आई होप आप सभी को आज का वीडियो यूज़फुल लगा है। अगर वीडियो थोड़ी सी भी यूज़फुल लगे तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा, साथ ही साथ एक लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो चलिए मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Bye friends and thanks for watching.